Hello friends, welcome to my channel Z.A garden. Friends, आज मैं एक बहुत अच्छा वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जो इस रेनी रेनी सीज़न यानी कि मानसून सीज़न के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा आप सभी के लिए। और आप सभी लोग देखिए, प्लीज़ शुरू से आखिर तक बने रहिए हमारे साथ और वीडियो को फुल वॉच कीजिए। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, मैं कुछ कटिंग्स में मैंने ली हैं अपने पड़ोस से। पड़ोस में मेरे ये ग्राउंड में लगा हुआ रोज़ का प्लांट था बहुत बड़ा, तो उन्होंने कटिंग किया है। पड़ोस में जो हमारी भाभी रहती हैं उन्होंने कटिंग इसको प्रूनिंग की है। बहुत बड़ा प्लांट था तो वो मैंने कटिंग के लिए मंगा लिया था, कटिंग के लिए दिया है, कटिंग लगाने के लिए। आज मैं रोज़ प्लांट की कटिंग ग्रो करने जा रही हूँ और किस तरह से रोज़ प्लांट की कटिंग ग्रो करना है, रोज़ प्लांट की कटिंग ग्रो करने के लिए कैसी मिट्टी चाहिए, कटिंग लगाने के लिए कौन सी मिट्टी अच्छी रहती है, सॉइल मिक्सचर कैसा चाहिए, पॉट कैसे चाहिए, उसके लिए देखिए ये मैंने पॉट लिए हैं। ये कटिंग ग्रो करने के लिए मैंने कुछ पॉट ख़रीदे हैं फ्रेंड्स। ये ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का एक पॉट है, चार पॉट मैंने ख़रीदे हैं और इसके लिए अब मैं सॉइल मिक्सचर बनाने, बनाने जा रही हूँ। तो प्लीज़ बने रहिए हमारे साथ और देखिए अच्छी तरीके से आप लोग शुरू से आखिर तक पूरे वीडियो को देखिए। तो ये देखिए गार्डन सॉइल मैंने ली है, आधी मैंने garden fifty percent garden soil ली है और ये कुछ लिया है मैंने वर्मी कंपोस्ट, क्योंकि थोड़ी सॉइल मैं बना रही हूँ, सॉइल मिक्सचर ज़्यादा नहीं बनाऊंगी। छोटे छोटे पॉट हैं उसमें बस दो तीन पॉट में मुझे कटिंग लगाना है और कुछ मैंने मैं मिलाऊंगी इसमें रिवर सैंड। ये देखिए रिवर सैंड है, जो वाइट वाला जो सैंड होता है रिवर सैंड, जो हम लोगों के यहाँ मकान बनते हैं, घर बनते हैं, उसमें यूज़ किया जाता है, वही वाला सैंड है ये। तो मैं कम से कम इसे तीस परसेंट ये मिला रही हूँ। फिफ्टी परसेंट जो है मैंने सॉइल मिक्सचर लिया है और थर्टी परसेंट करीब मैंने लिया है इसमें रिवर सैंड, और मैं कम से कम बीस परसेंट इसमें मिलाने जा रही हूँ। ये देखिए हमारी कैटी है, ये बताइए कैसी लगी आप लोग देखिए। <laughs> ये देखिए आ गई है हमारे पास ये। और ये देखिए ये है कोकोपीट। ये कोकोपीट जो है बारिश में थोड़ा भीग गया है फ्रेंड्स, तो आप लोगों को थोड़ा अलग सा लग रहा होगा, लेकिन ये सूखा हुआ था तो बिल्कुल ब्राउन ब्राउन सा था और पानी में भीगने के बाद ये बिल्कुल ब्लैक सा हो गया और इसमें थोड़ी सी मिट्टी भी मिली हुई है। ये एक पॉट में मैंने मिट्टी और ये कोकोपीट मिला के रखा था तो वो बारिश में भीग गया है। तो ये कम से कम ट्वेंटी परसेंट मैं ये ले रही हूँ, कोकोपीट ले रही हूँ, इसमें मिला रही हूँ। और कुछ डालूँगी मैं हल्दी का पाउडर, क्योंकि फंगिसाइड मेरे पास ख़त्म हो गया है और नीम खली भी ख़त्म हो गई। इधर मैंने इतने बहुत सारे प्लांट जो हैं रिपोर्ट किए हैं, प्लांट लगाए हैं, बहुत सारे न्यू प्लांट लाई थी वो सब रिपोर्ट किए हैं। तो ये सब चीज़ें जो ख़त्म हो गई हैं, दोबारा से बाई करना है मुझे। ये देखिए मैंने हल्दी का पाउडर डाला है। हल्दी भी बहुत अच्छा फंगिसाइड है, बहुत अच्छा पेस्टिसाइड है हल्दी। हल्दी को आप लोग यूज़ करें अपने प्लांट्स में, बहुत अच्छा रहता है। तो ये देखिए सारी चीज़ों को मिक्स करके मैं एक बहुत बेहतरीन सा, बहुत वेल ड्रेन सा सॉइल मिक्सचर तैयार कर रही हूँ। आप लोग देख सकते हैं कटिंग ग्रो करने के लिए आप लोग हमेशा जो है सैंड को ज़्यादा यूज़ करें, सैंड ज़्यादा मात्रा में मिलाएं अपने सॉइल मिक्सचर में, क्योंकि कटिंग के लिए बहुत ही भुरभुरी और सॉफ्ट और ऐसी मिट्टी चाहिए होती है जो हमारे कटिंग जो है उसमें गले ना, पानी ना रुके और आराम से नीचे से पानी ड्रेन हो जाए। तो ये देखिए जो मोटी मोटी सी कटिंग है वो मैं निकाल के अलग कर रही हूँ और प्रूनर से मैं काट के जो पतली वाली जो इसकी शाखें होती हैं ये प्रूनर से नहीं कट पाती हैं। हार्ड वाली थोड़ी मोटी वाली अच्छी कट जाती हैं और सॉफ्ट वाली मैं कैंची से काट लेती हूँ। देखिए ये सीज़र है, इससे काट रही हूँ। और पत्तियों को रिमूव कर दीजिए, सारी पत्तियों को रिमूव कर दीजिए। टॉप पर एक दो पत्ती अगर आप छोड़ना चाहें छोड़ दें, वरना ये पत्तियाँ सब थोड़ी मुरझा गई हैं। एक दिन पहले से ये कटिंग रखी हुई है, मैं कहीं गई हुई थी और मेरे पीछे उन्होंने भेज दी थी, जिनसे मैंने कहा था कटिंग आप निकालें, प्रून करें अपने प्लांट को तो कटिंग दीजिएगा, तो उन्होंने कटिंग भेज दी थी। तो ये रखी हुई थी, तो मैंने आज इसको जो है सब कटिंग मैं रेडी कर रही हूँ पहले और कटिंग लगाऊंगी मैं आज रोज़ प्लांट की। ये देसी रोज़ प्लांट है, पिंक डार्क पिंक कलर वाला जो होता है, बहुत खूबसूरत फूल आता है इसमें, बहुत अच्छा। ये ग्राउंड पर लगा हुआ बहुत बड़ा सा प्लांट था उनका और बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है जी। और देखिए इस तरह से तिरछा काटना है, स्लाइंट कट काटना है नीचे कटिंग को, जो मिट्टी में जो हिस्सा इसका रहना है, मिट्टी में दबाना है, उसको स्लाइंट कट काटना है। और इसको जो है सीधा सीधा नहीं काटना है, इस तरह से जो है जड़ें जल्दी बनती हैं। और जहाँ पर नोड एरिया हो वो दो तीन नोड एरिया, दो नोड एरिया कम से कम जो है मिट्टी में दबाना है कटिंग के। और आपके पास कोई भी रूटिंग हार्मोन हो या कोई भी चीज़ आप यूज़ करते हो वो यूज़ कर सकते हैं। मैं तो एलोवेरा यूज़ करती हूँ, कभी भी मैंने कोई रूटिंग हार्मोन नहीं यूज़ किया है, आज तक मैंने ख़रीदा नहीं है। ये देखिए सारी कटिंग्स जो है रेडी हो चुकी हैं फ्रेंड्स, ये सारी कटिंग जो है रेडी हो गई हैं, तैयार हैं लगने के लिए, ग्रो करने के लिए। अब मैं जो है अपने पॉट्स में मिट्टी भर लूँगी। ये देखिए इतनी सारी कटिंग मैंने जो पेंसिल की जैसी मोटाई वाली कटिंग थी वो मैंने निकाल ली है और बाकी जो बहुत पतली पतली थी वो हटा दी हैं, क्योंकि वो ज़्यादा पतली जो है कटिंग ग्रो नहीं होती है। हमेशा कटिंग को आप उंगली के बराबर मोटाई का या पेंसिल की जैसी थिकनेस वाला लें तो वो कटिंग जो है बहुत जल्दी ग्रो होती है। तो ये देखिए मैंने मिट्टी थोड़ी सी नम है तो इसलिए इसमें मैंने पेचकस से या कोई लकड़ी ले लें, उससे आप होल बना लें और उसमें धीरे से इस कटिंग को रख दें अंदर। कम से कम दो नोड एरिया अंदर जाना चाहिए फ्रेंड। ये देखिए इस तरह से, और उंगली से दबा के बिल्कुल फिट कर दें ताकि ये हिले ना, कटिंग को हिलना नहीं चाहिए बिल्कुल भी। अच्छी तरीके से एलोवेरा लगा लीजिए। मैं हमेशा एलोवेरा ही यूज़ करती हूँ, मैंने कभी कोई रूटिंग हार्मोन नहीं यूज़ किया है और कटिंग्स चल भी जाती हैं और कभी-कभी कुछ भी नहीं लगाती हूँ। कोई ज़्यादा हार्डी प्लांट्स की कटिंग होती है जो आसानी से ग्रो होने वाली होती है, उसमें मैं कुछ नहीं लगाती हूँ, ऐसे ही लगा देती हूँ, फिर भी कटिंग हो जाती है। लेकिन रोज़ प्लांट की कटिंग थोड़ी नाजुक होती है, मुश्किल से ग्रो होती है, तो इसमें जो है कोई भी रूटिंग हार्मोन या आप एलोवेरा लगा सकते हैं। एलोवेरा भी नहीं है तो आप हल्दी लगा सकते हैं।
और हल्दी नहीं है तो आप जो है दालचीनी का पाउडर बना के वो लगा सकते हैं। वो भी एक अच्छा रूटिंग हार्मोन होता है। घर में मिलने वाली ये सभी चीज़ें ऐसी हैं जो हम सभी के घर में होती हैं और हम सब लोग इन चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है हम लोग पैसा खर्च करके ही कोई काम करें, गार्डनिंग करें, उसमें बेहिसाब पैसा खर्च करें, ऐसा ज़रूरी नहीं है। हम लोग अपने घर से, अपने किचन से निकलने वाली चीज़ें यूज़ करके भी गार्डनिंग कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें हमारे किचन में मौजूद होती हैं जो हमारे गार्डनिंग में काम आ जाती हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से इतनी कटिंग मैंने एक पॉट में लगा दी है। ये एलोवेरा को अच्छी तरह से लगा लें सही से और कटिंग को लगा दें पॉट में। इसमें बहुत सारी, थोड़ा बड़ा सा ये मेरा पेंट का डिब्बा है और उसमें मैंने बहुत सारे नीचे होल कर रखे हैं। सारे प्लांट्स, सारे पॉट्स में मैंने प्लास्टिक के जितने पॉट होते हैं उसमें बहुत सारे होल करना चाहिए। मैंने बहुत बहुत से होल किए हुए हैं सब में और नीचे सब मैंने कंकर भर दिए हैं, नीचे गिट्टी भर दी है, उसकी ईंट के टुकड़े और गिट्टी जो होती है वो सब मैंने अंदर भर दी है ताकि पानी जो है अच्छी तरीके से ड्रेन हो जाए और पानी रुके ना बिल्कुल भी। अगर इसमें पानी रुकेगा तो ये कटिंग गल जाएगी, ख़राब हो जाएगी, काली पड़ जाएगी कुछ ही दिन में। और देखिए ये छोटा सा एक पॉट मेरे पास नर्सरी से मैं एक प्लांट लाई थी, इसमें लगा हुआ मिट्टी का है ये, इसमें भी कुछ कटिंग मैं लगा रही हूँ। कटिंग हमेशा बहुत सारी लगाना चाहिए क्योंकि अगर आप चार कटिंग लगाएंगे तो मुश्किल से दो कटिंग ग्रो होंगी, उसमें से बहुत कम ऐसा होता है कि सारी कटिंग ग्रो हो जाए। ज़्यादातर कटिंग जो है फेल भी हो जाती हैं। तो आप बहुत सारी कटिंग लगाएं ताकि आपको कुछ प्लांट्स तो मिल सकें, कुछ कटिंग ग्रो हो जाएंगी तो आपको प्लांट, कुछ नए प्लांट मिल जाएंगे। तो फ्रेंड देखिए ये इतनी कटिंग मैंने सब लगा दी है और इसको ऐसी जगह पर प्लेस करना है जहाँ पर कोई भी इनको हिलाए डुलाए नहीं, ये बिल्कुल हिलना नहीं चाहिए। कटिंग हिल जाएगी तो कभी भी कटिंग ग्रो नहीं होगी। तो फ्रेंड्स आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, कटिंग लगाने का तरीका कैसा लगा, सॉइल मिक्सचर कैसा लगा मैंने जो बनाया है, ये सब चीज़ें आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये देखिए अब वाटरिंग कर देना है धीरे से, हल्के से हाथ से। जब ये पानी अंदर चला जाए मिट्टी में तो उसको उठाकर किसी ऐसी जगह रख दें जहाँ पर ये कटिंग बिल्कुल भी ना हिले। Thanks for watching.